सो हेलो एवरीवन, आप सभी दोस्तों का स्वागत करते हैं एक और नए इंपॉर्टेंट वीडियो में। सो, इस वीडियो में बात करने वाले हैं कैंपस एक्टिववेयर लिमिटेड कंपनी के रिलेटेड। इस कंपनी के रिलेटेड यदि हम लोग बात करें तो आईपीओ से लेकर आज की डेट की बात करें तो जिस तरीके से आज की डेट में तेज़ी देखने को मिली है, उस तेज़ी के बाद जिन्होंने आईपीओ में अप्लाई किया था और जिनके द्वारा आईपीओ से लेकर अभी तक होल्ड किया गया होगा, उनके पोर्टफोलियो में हंड्रेड परसेंट की गेन देखने को मिल रही होगी। पहले भी आप सभी को डे बाई डे की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन टाइम टू टाइम आप सभी को अपडेट इस कंपनी के रिलेटेड मैं देता रहता हूँ, देता रहा हूँ और साथ ही साथ लॉजिक के साथ बात की है। और क्योंकि देखा जाए तो फंडामेंटली एनालिसिस खुद से भी आप कर सकते हैं, कुछ बेसिक पैरामीटर्स उसको फिर खुद से भी जज कर सकते हैं, लेकिन लॉजिक और कन्विक्शन जब तक आपके पास साइकोलॉजिकली किस तरीके से परफॉर्मेंस कर सकती है, इन तीनों पॉइंट्स को आप सही से नहीं ऑब्जर्व करते हैं, किसी भी कंपनी में इस तरीके से शॉर्ट टाइम में आप रिटर्न्स नहीं कमा सकते हैं। सो इस कंपनी के रिलेटेड कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन किस तरीके से आप कैसे सीख सकते हैं और आने वाले समय में किसी भी कंपनी में अप्लाई कर सकते हैं इस रणनीति को, इनके बारे में इस वीडियो में बात करने वाले हैं जनरली। सो जुड़े रहिएगा ताकि आप लोगों को पूरी तरीके से इंपॉर्टेंट अपडेट्स पता रहते रहें। सो हम लोग बात करते हैं first of Activewear limited company की जो आईपीओ आपको आते हुए देखने को मिला था, इस आईपीओ की बात करें तो ये आईपीओ कब आई हुई थी, तो यहाँ पर अप्रैल मंथ में ही आईपीओ आते हुए देखने को मिला था। मई में इसकी लिस्टिंग हुई थी और मई से लेकर अभी तक की बात करें तो देख सकते हैं यह कंपनी दो सौ बिरानवे रुपया पर आपको अलॉटमेंट मिलते हुए देखने को मिला था और दो सौ बिरानवे रुपया से कंपनी का शेयर प्राइस सिक्स हंड्रेड आज के डेट में हाई बनाते हुए देखने को मिल चुकी है। लगभग देखा जाए तो आपको हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स आईपीओ से लेकर अभी तक यह कंपनी ऑलरेडी आपको दे चुकी है। देखा जाए तो इस कंपनी के रिलेटेड यदि बात करते हैं तो चौदह सौ करोड़ की टोटल इशू साइज आपको देखने को मिली थी और पूरी की तरीके से ये इंटायर ऑफर फॉर सेल आपको देखने को मिला था। इसके बावजूद भी इस कंपनी ने काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस करके आपको दिखा चुकी है, क्योंकि कंपनी के वैल्यूएशन वाइज उस समय काफ़ी अच्छी खासी बात चल रही थी कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड है, इस कारण से इसमें अच्छे लिस्टिंग गेन मिलते हुए नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही साथ उस समय मार्केट की कंडीशन भी उतनी अच्छी आपको नहीं देखने को मिल रही थी, इस कारण से देखा जाए तो इस आईपीओ में रिटेलर्स की पार्टिसिपेशन उतने अच्छे देखने को मिला था। देख सकते हैं रिटेलर्स के द्वारा इस आईपीओ में seven point six three times IPO only subscribe होते हुए देखने को मिला था। एम्प्लॉय कैटेगरी आपको two point one one times IPO subscribe हुई थी उस समय। और सबसे मेन और पॉजिटिव पॉइंट्स यहाँ पे जो देखने को मिली थी उस समय की बात करें तो 152 टाइम्स आपको क्यूआईबी के द्वारा ये आईपीओ सब्सक्राइब होते हुए देखने को मिला था। तो देख सकते हैं जिस भी कंपनी में और जिसने जो भी आईपीओ परफॉर्मेंस करके दी है सिक्स मंथ से लेकर वन ईयर के टाइम फ्रेम में अच्छे रिटर्न्स वो कंपनी आपको देती हुई देखने को मिली, जिसमें एच एन आई से ज़्यादा क्यू आई बी का सब्सक्रिप्शन स्टेटस आपको देखने को मिला। यानी कि जो भी कंपनी लिस्ट होने वाली है या लिस्टिंग हुई है उसमें अपॉर्चुनिटी आप यदि ढूंढना चाहते हैं तो इस तरीके से सब्सक्रिप्शन डाटा को एनालाइज करके आप एक अच्छी रणनीति के माध्यम से पैसे बना सकते हैं। तो देख सकते हैं क्यू आई बी के द्वारा जो इन्वेस्टमेंट किया गया है, इसी कारण से इस कंपनी की जो प्रेजेंस है और जो ट्रेंड आपको अप ट्रेंड में देखने को मिल रही है, इसी वजह से मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग आपका कोई फर्दर पॉइंट्स है वो भी डिस्कस कर सकते हैं कमेंट सेक्शन में। और ओवरऑल काफ़ी अच्छी सब्सक्रिप्शन स्टेटस उस समय देखने को मिला था 51.75 टाइम्स एंड देखा जाए क्यू आई बी की तरफ से अच्छे एप्लीकेशन आने के कारण। आज के डेट में बात कर सकते हैं कि कैंपस एक्टिववेयर लिमिटेड कंपनी में आज के डेट में 4.488% की तेज़ी के साथ क्लोजिंग देती हुई देखने को मिली है। आज के डेट में इस कंपनी ने छः सौ दो रुपया की हाई बनाई है और 580 पे आज के डेट में क्लोजिंग देखने को मिला है। क्लोजिंग की बात करें तो कंपनी टेक्निकल बेसिस पर ओवरबॉट जोन में जा चुकी है, तो थोड़ी सी करेक्शन यहाँ से बनती है। यदि गिरावट होती है तो कोई पैनिक क्रिएट नहीं करना है, जिसके रिलेटेड आगे टेक्निकल्स के साथ हम लोग बात करेंगे। वैसे जब से कंपनी लिस्ट हुई है, जिन्होंने लिस्टिंग पे भी बाई किया होगा उनकी पोर्टफोलियो में लगभग 53% की पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहा होगा। देखा जाए तो इसकी लिस्टिंग गेन के बाद इस कंपनी ने जो लो बनाया था उस लो की भी बात करें तो अपनी इशू प्राइस तक जाते हुए देखने को मिला था, क्योंकि देख सकते हैं दो सौ संतानवे रुपया का यहाँ पे लो कंपनी ने बनाते हुए देखने को मिली थी। और इस लो पर भी जिन्होंने बाई किया था, यहाँ, यहाँ पे भी जिन्होंने बाई किया होगा उनके पोर्टफोलियो में लगभग 100 से लेकर 80% की पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रही होगी। तो देख सकते हैं किस तरीके से किसी भी कंपनी में आप एनालाइज सही से करते हैं तो वहाँ पे एक अच्छे रिटर्न्स मिलते हुए देखने को मिलता है। और जिस तरीके से यहाँ पे देख सकते हैं वीक हैंड को यहाँ से निकाला गया, स्ट्रॉन्ग हैंड ने यहाँ पे पार्टिसिपेट किया और ऊपरी लेवल पर अब जाकर थोड़ी सी आपको डिस्ट्रीब्यूशन अब स्टार्ट हो चुकी है। आने वाले समय में 700 800 के आसपास यदि आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो करने की प्लानिंग कर सकते हैं। यहाँ से भी आप स्टार्ट कर सकते हैं यदि आप प्रॉफिट बुकिंग करने की प्लानिंग में है तो। आज ही के डेट में इसके द्वारा देख सकते हैं फ्रेश हाई इस कंपनी के द्वारा सिक्स हंड्रेड टू रुपीज़ की लगाते हुए देखने को मिल चुकी है, जो कि 52 वीक हाई आपको सिक्सटी सिक्स हंड्रेड टू की आपको देखने को मिला है। ओवरऑल देखा जाए तो इस कंपनी के रिलेटेड यदि आप बात करते हैं तो कंपनी में जो 36 लाख इक्विटी ऑफ शेयर ट्रेड हुए हैं उनमें से 5 लाख इक्विटी ऑफ शेयर सिर्फ और सिर्फ डिलीवरी में उठाया गया है। परसेंटेज ऑफ डिलीवरी की बात करें तो उतने अच्छे परसेंटेज ऑफ डिलीवरी को नहीं मिले। इन शॉर्ट टाइम फ्रेम में थोड़ी सी यहाँ पे वीकनेस या कंसोलिडेशन जरूरी है, जो कि होने वाले आने वाले समय में यही होते हुए देखने को मिलेगी इस कंपनी के शेयर प्राइस में। फर्दर आने वाले समय में जब कंपनी अपने क्वार्टरली रिजल्ट्स अपडेट की रहेगी तो उस समय थोड़ी सी आपको तेज़ी में भी देखने को मिल सकती है। इस कंपनी के बारे में पहले भी और कितने वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था कि किस तरीके से इस कंपनी में आने वाले समय में परफॉर्मेंस देखने को मिल सकती है, क्योंकि यह कंपनी अपने जिस सेगमेंट में काम कर रही है फुटवेयर सेगमेंट में, उस सेगमेंट में कंपनी अच्छे खासे प्रेजेंस रखती है। Company tier two tier one cities में काफ़ी अच्छे खासे प्रेजेंस है। कंपनी जो कि सभी रेंज की जो प्राइस होती है उस रेंज में आपको अपने प्रोडक्ट्स को अवेलेबल कराती हुई देखने को मिलती है। इसके कारण से कंपनी की जो प्राइस और अफोर्डेबल प्राइस होने की वजह से काफ़ी अच्छे खासे जो सीजन फेस्टिवल सीजन आने वाली है और वेडिंग सीजन आने वाली है, जिसके कारण से इस कंपनी की जो प्रोडक्ट्स की डिमांड आने वाले समय में बढ़ेगी और प्रोडक्ट्स की डिमांड बढ़ने के कारण से कंपनी के रेवेन्यू में काफ़ी अच्छे इंप्रूवमेंट देखने को मिलेगा। इसकी वजह से कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी अच्छी होगी। इसके कारण से आने वाले समय में कंपनी के शेयर प्राइस में तेज़ी देखने को मिलेगा। लेकिन वहाँ पे अब आने वाले समय में क्या होगा उसको हम लोग समझते हैं, क्योंकि देखा जाए तो उस समय किस तरीके से यहाँ पे जिन्होंने बाई किया है इनके द्वारा यहाँ पे बाई की गई है। अब आने वाले समय में क्वार्टरली रिजल्ट्स अच्छे आते हुए देखने को मिलेगी और उस क्वार्टरली रिजल्ट्स में रिटेलर्स कन्वेक्स रिटेलर्स के पास कन्विक्शन आएगी कि यहाँ पे आने वाले समय में क्वार्टरली रिजल्ट्स और अच्छी आ सकती है। देन यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट्स आपको अच्छे क्वार्टर थ्री के आते हुए देखने को मिलेगा और उस समय जब इस कंपनी के द्वारा ऑल टाइम हाई बनाते हुए देखने को मिलेगी उस समय यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट की जाएगी, जो कि जिन्होंने यहाँ पे स्मार्ट प्लेयर ने बाई किया था उनके द्वारा यहाँ पे सेल की जाएगी और रिटेलर्स के द्वारा यहाँ पे जनरली बाई की जाएगी, क्योंकि उस समय सभी के द्वारा और सभी के पार्ट में यहाँ पे डिस्कशन आपको देखने को मिल जाएंगे। इस कारण से यहाँ पे और इस तरीके से आपको चार्ट पैटर्न्स फॉर्म होते हुए देखने को मिल सकती है। मेरी जिस तरीके की एक्सपेक्टेशन है उसके अकॉर्डिंग देखा जाए ये जो कंपनी के बारे में एक और पॉजिटिव पॉइंट्स अच्छी लगती है उसको यदि हम लोग डिस्कस करें तो प्रमोटर्स की होल्डिंग 74% की है, एफआई की होल्डिंग भी आपको अच्छी है, डीआई की होल्डिंग अच्छी है, पब्लिक की होल्डिंग आपको अच्छी है, लेकिन क्वार्टरली रिजल्ट्स जो कि अपडेट आने वाली है सितंबर के बाद उसमें शेयर होल्डिंग्स पैटर्न्स किस तरीके की रहती है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा देखना है इस कंपनी के रिलेटेड। यदि promoters F I D I holding की बात करें तो एफ I D I की होल्डिंग यदि एज इट इज़ भी बनी हुई रहती है या इसमें इंक्रीज हो जाती है, जो कि इन एफ I D I अपने स्टेक को इंक्रीज करते हैं, तो एक और पॉजिटिव पॉइंट्स हो जाएगी जिसके द्वारा कन्विक्शन के साथ फिर से रिटेलर्स की पार्टिसिपेशन देखने को मिलेगा और स्मार्ट प्लेयर जिन्होंने निचले लेवल पर बाई किया उनके द्वारा ऊपरी लेवल पे सेल की जाएगी इस कंपनी। वैसे इस टेक्निकल्स के अकॉर्डिंग हम लोग बात करें तो टेक्निकल्स के अकॉर्डिंग देख सकते हैं दो बार आपको मौका दिया गया था बाइंग के लिए, एक यहाँ और एक यहाँ पे आपको बाइंग के लिए मौका मिलते हुए देखने को मिला था और एक तो कन्विक्शन के साथ यहाँ पे बाइंग की मौका मिलते हुए देखने को मिला था क्योंकि रिट्रेसमेंट करके फिर से ऊपर जाते हुए देखने को मिला, फिर से यहाँ पे रिट्रेसमेंट करके ऊपर जाते हुए देखने को मिला, यहाँ पे ऊपर नीचे आने की कोशिश की लेकिन फिर से यहाँ पे रिट्रेसमेंट सही से नहीं की और उसके बाद फिर से ऊपर जा चुकी है। तो यहाँ पर थोड़ी सी कंसोलिडेशन 600 के आसपास आपको देखने को मिल सकती है और उसके बाद फिर से आपको तेज़ी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि देखा जाए तो आर एस आई ओवरबोट जोन में जा चुकी है, थोड़ी सी आपको सेलिंग प्रेशर यहाँ पे देखनी जरूरी है फिर से जो फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं उनके लिए। सो आपका क्या विचार है इस कंपनी के रिलेटेड? आप सभी के डिस्क्लेमर के लिए बता दूं कि मेरे पोर्टफोलियो में भी स्टॉक है तो कोई बायस डिसीजन लगे तो आप उसको इग्नोर करके चल सकते हैं। सो आई होप आपके लिए सारी इन्फॉर्मेशन यूजफुल है। सो वीडियो को लाइक करने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए।